नमस्कार, मैं गगन सिंह, आपका स्वागत है हमारे चैनल learn Ezy पर। तो मैंने अपनी पिछली क्लास में बात कर रखी थी EUCLIDS division lema के बारे में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि EUCLIDS division lema है क्या, यूक्लिड्स का विभाजन प्रमेयिका है क्या। तो उसमें मैंने आपको बताया था यदि कोई दो इंटीजर ए और बी हैं, बी को क्या करें, ए को क्या करें, हम बी से डिवाइड करते हैं तो जो हमारा रिमाइंडर आता है और क्वोशेंट आता है, यानी मतलब भागफल आता है और शेषफल आता है, हम उसको किस रूप में लिख सकते हैं, a equal b q plus r के रूप में लिख सकते हैं। यही क्या है हमारा Euclid division lema, Euclids विभाजन प्रमेय का। तो इसके बारे में हम पीछे डिस्कस कर चुके हैं। हमने आगे कहा था कि आगे आपको बताएंगे कि एल्गोरिदम क्या होता है और EUCLIDS division algorithm क्या होता है। तो देखिए एल्गोरिदम क्या होता है, तो algorithm, an algorithm is a series of well defined steps which gives a method for solving a certain type of problem. तो एल्गोरिदम क्या है, एक वेल डिफाइंड सीरीज कह सकते हैं, steps, well defined steps, series of well defined steps. यानी मतलब जैसे हम आपको समझाते हैं सीधी नॉर्मली सी बात, जैसे आपको कोई कार्य करना है या जैसे आपको सीढ़ियाँ चढ़नी है, छत पे पहुँचने के लिए आपको क्या करेंगे, उन सीढ़ियों का सहारा लेना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं वो सीढ़ियाँ आपके लिए क्या है, एक स्टेप है। आप ऐसा तो कर नहीं सकते कि पहली सीढ़ी पे कदम रखा और छत पे पहुँच गए, ठीक है, सुपरमैन तो हो नहीं जाएंगे आप। तो अब देखिए तो क्या करें, स्टेप बाय स्टेप आप सीढ़ी चढ़ना स्टार्ट करोगे तब आप क्या करते हैं, आप अपने मंजिल तक पहुँचते हैं। तो वो चीज़ आपका क्या है, एक एल्गोरिदम, वो चीज़ क्या है, एल्गोरिदम है। अब यहाँ पे देखिए तो आप समझ गए होंगे इसको एल्गोरिदम क्या है। जैसे हमने कोई भी प्रॉब्लम ली तो इसको स्टेप बाय स्टेप हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो वो प्रोसेस एल्गोरिदम प्रोसेस होगा आपका। जैसे यहाँ पे देखिए EUCLIDS division algorithm है, तो इसमें भी आपका देखिए जैसे आगे दिखाएंगे कि ये जैसे प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर रहे हैं, first step, second step, third step, ज़रूरत पड़ी तो आगे फोर्थ स्टेप, जब तक कि हम अपनी मंजिल तक ना पहुँच जाए, ठीक है। तो देखिए अब EUCLIDS division algorithm क्या कहता है, बोला गया इसमें it is a technique to compute the HCF of two given positive integer. तो पिछली क्लासेस में मैंने कहा था, मेरा क्लास 9th का वीडियो आप देखिएगा number system का, उसमें बता रखा है कि पॉजिटिव इंटीजर क्या होंगे, निगेटिव इंटीजर क्या होंगे। तो इन सब चीज़ों को याद रखिए आप, क्योंकि हर चीज़ें आपको हमेशा मिलती रहेंगी और मैं उनको पिन करता रहूँगा, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या बोल रखा है, it is a technique to compute the HCF of two given positive integer say a and b with a is greater than b, condition रहनी चाहिए। अब इसमें बोला गया कि कोई दो पॉजिटिव इंटीजर हैं जिसमें क्या हो, ए बी से बड़ा हो, और कंप्यूट मतलब आप जानते हो उसका आकलन करना, ठीक है। किसका आकलन करना, उनके मसा का आकलन करना, महत्तम समापवर्तक का आकलन करना, किस इन स्टेप के द्वारा किया जाता है। तो देखिए आप ये स्टेप देख सकते हैं।
देखिए तो जैसे पहले स्टेप में बताया गया है, सबसे पहला क्या करेंगे, ए को डिवाइड करेंगे किससे, बी से, और उसमें आपको क्या मिले, क्वोशेंट क्यू मिले और रिमाइंडर are मिले। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, a equal to b q plus r। कैसे लिख सकते हो आप इसको, आपने इसको पीछे पढ़ रखा है, ये क्या है, Euclid's division lema. तो अगर आपसे कोई ये पूछे कि अब बताइए आप EUCLIDS division algorithm और EUCLIDS division lema में क्या अंतर है, तो आप सीधी सी बात कह सकते हो, EUCLIDS division lema क्या है, हमने लेमा आपको बताया था, एक प्रूवन स्टेटमेंट है जिसको हमको प्रूफ करके बताना है, ठीक है। तो अब यही चीज़ यहाँ पे है। अब देखिए ये स्टेटमेंट दिया गया है, एक प्रूवन स्टेटमेंट है, फिर उसका प्रूफ आपको देना है। तो अब देखिए EUCLIDS division algorithm में स्टेप्स किस चीज़ का, HCF निकालने का, दो पॉजिटिव इंटीजर का क्या निकाला जाता है, HCF निकाला जाता है। और EUCLIDS division lema में क्या होता है, किस फॉर्म में लिखा जा सकता है, a बराबर b q plus r form में लिखा जा सकता है, ठीक है। तो अब दोनों, अब देखिए EUCLIDS division algorithm में किसकी ज़रूरत पड़ती है, EUCLIDS division lema की ज़रूरत पड़ती है। अब देखिए अब बोला है अगर ये आपका रिमाइंडर are 0 हो जाता है तो इन दोनों का HCF क्या होगा, b होगा। अगर r not equal to 0 होता है then apply the division lemma to b and r। अब किसके बीच अप्लाई करेंगे, b और r के बीच डिवीजन लेमा अप्लाई करेंगे, यानी मतलब इस q को आप हटा दोगे, अब b को किससे डिवाइड करोगे, r से डिवाइड करोगे। अब b को किससे डिवाइड करोगे, आप r से डिवाइड करोगे। r से डिवाइड करने के बाद फिर इसको a बराबर a equal b q plus r form में लिखेंगे, फिर डिवाइड नहीं होता है तो फिर जो आपका रिमाइंडर आएगा उससे फिर b को डिवाइड करेंगे। जो वैल्यू b को डिवाइड करने जिस आप इस फॉर्म में लिखोगे फिर इस फॉर्म में आएगा, इस फॉर्म में फिर यही प्रोसेस आप दोबारा दोहराओगे, फिर से r को, और कब तक दोहराते रहोगे, जब तक रिमाइंडर आपका r equal to 0 के बराबर नहीं आता। जैसे स्टेप थर्ड में मैंने लिख रखा है, consider the process till the remainder is 0। ये प्रोसेस आप कब तक कंसीडर करते रहोगे, जब तक कि आपका रिमाइंडर 0 ना हो जाए, ठीक है। और लास्ट में अगर लास्ट प्रोसेस देखिए, the last divisor will be the required HCF। जिस समय रिमाइंडर आपका 0 आ गया तो ये जो डिवाइजर होगा वही क्या होगा, HCF होगा, ठीक है। तो अब चलिए देखते हैं इसको हम प्रॉब्लम से समझते हैं, कोई प्रॉब्लम लेके। तो चलिए जैसे हम ले लेते हैं, तो मैं ऐसा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे एल्गोरिदम, EUCLIDS division algorithm और EUCLIDS division lema. तो EUCLIDS division lema की ज़रूरत पड़ती है किसमें, EUCLIDS division algorithm है। और EUCLIDS division algorithm क्या है, ये HCF निकालने का प्रोसेस है, दो पॉजिटिव इंटीजर के HCF निकालने का प्रोसेस है। इसको आप क्लियर रखिएगा, ठीक है। चलिए प्रॉब्लम देखते हैं।
जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल देख लीजिए, एग्जांपल दे रखा है आपका, बोला use Euclid's algorithm to find the HCF of to find the HCF of 272 and 1032। तो चलिए, बहुत से बच्चे पिछले क्लासेस में अपने 9th में या 8th में या शुरुआती दौर में बच्चों को मैक्सिमम बता दिया जाता है जो भाग विधि होती है निकालने की, मसा निकालने की भाग विधि उनको बता दी जाती है। तो इसमें भी वही चीज़ है, हमने आपको पहले भी बताया था कि EUCLIDS division algorithm या EUCLIDS division lema. अब ये क्या है आपका, जो मसा निकालने की क्या है, भाग विधि, विभाजन विधि इस यूक्लिड्स ने ही दी थी मसा निकालने की। अब चलिए हम यूक्लिड्स के डिवीज़न एल्गोरिदम प्रोसेस से समझते हैं। या पहले आप नॉर्मली जो आपका प्रोसेस है आप उससे जैसे निकालते थे, तो उससे निकालने के लिए सबसे पहले क्या देखते हैं, जो भाग विधि है पुरानी उससे निकालने के लिए आप क्या करोगे, 1032 को किससे डिवाइड करते हैं, 272 से डिवाइड करते हैं। इसको एक बार समझ लीजिए, फिर आगे बताएंगे आपको। वही चीज़ें होती हैं जो डिवीज़न एल्गोरिदम में, EUCLIDS division algorithm में लिखा जाएगा। अब इससे डिवाइड करते हैं तो कितनी बार जा सकता है, तो चलिए कितनी बार लेके जाते हैं, 3 6 आएगा, 4 8 आएगा, 4 बार लेके जाते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं 4 बार, 4 2 जा 8 28, 4 2 8 10, ये मैक्सिमम हो जाएगा। तो कितनी बार लेके जाते हैं, 3 बार, 3 2 जा 6, 3 7 जा 21, 3 2 जा 6 2 8, तो कितना आ जाएगा 8 1 6। कितनी बार जा रहा है ये आपका, 3 बार जा रहा है, ठीक है। अब माइनस करते हैं तो यहाँ से कितना आ जाएगा 6, अरे 12 में से 6 माइनस किया 6 आएगा, यहाँ पे आपका 1 बच जाएगा, और सॉरी 2 बच जाएगा, 2 में से 1 गया 1, फिर यहाँ पे आपका कितना बच रहा है 10, 2 1 6, ठीक है। अभी 2 1 6 आ गया। फिर क्या करते हैं आगे, अब किसको आप डिवाइड करोगे, 272 को 216 से डिवाइड करते हैं तो कितनी बार जाएगा, आप देख सकते हो 1 बार जाएगा। फिर 12 6 आएगा, यहाँ पे 6 बचेगा, 1 गया, 5 56 आया, फिर 56 2 1 6 डिवाइड करते कितनी बार लेके जा सकते हो आप, 4 बार, मैक्सिमम हो जाएगा, 3 बार लेके जाते हैं, 3 6 जा 18, 3 5 जा 15, 15 1 16, 1 6 8, तो यहाँ से कितना आ जाएगा 16, 8 जाएगा 6, यहाँ पे 0 10 4, और फिर थोड़ा इधर बढ़ा लेते हैं हम, आप देख लीजिएगा 46 46, फिर 56 को डिवाइड करते हैं 1 बार जाएगा, कितना आ जाएगा 46 माइनस किया 10 आ गया। फिर 46 को 10 से डिवाइड करते हैं, कितनी बार जाएगा ये आपका 4 बार जाएगा, ये आ जाएगा आपका 40, फिर 6 बच गया। फिर 10 को डिवाइड करते हैं, जब तक रिमाइंडर 0 ना आ जाए तब तक आप ये प्रोसेस करते जाओगे। 1 कितना हो जाएगा ये आपका 6, 4 आएगा, फिर 4 को 6 से 4 1 जा 4, कितना आ जाएगा 2 4 2 2 जा 4। अब वैल्यू ये आपकी क्या आ गई 2। तो जो लास्ट में डिवाइजर बचता है उसी को क्या बोला जाता है, इसका HCF बोला जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम अपने प्रोसेस EUCLIDS division algorithm से निकालते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, फर्स्ट स्टेप में इसको किस फॉर्म में लिखा जाएगा, इसको हम लिखते हैं किस फॉर्म में, a plus b q plus r form में लिखना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, आपने पीछे पढ़ रखा है कि इस कंडीशन को लेने के लिए क्या होना चाहिए, a is greater than b। तो अब इसमें आप देखोगे कौन सी वैल्यू बड़ी है और कौन सी वैल्यू छोटी है। तो 272 छोटा है और ये वैल्यू क्या है, बड़ा है। तो अब 1032 को किससे डिवाइड करेंगे, 272 से डिवाइड करते हैं, तो हमको क्या मिल जाएगा, हमको क्या मिल जाएगा, तो यहाँ पे लिखोगे, यहाँ पे दिखाओगे आपकी 1032 क्या है, इससे बड़ा है। तो अब आप जानते हो तो किसको किससे डिवाइड करेंगे, तो लिखोगे आप on dividing 1032 by 272 से करते हैं तो आपको क्वोशेंट क्या मिलता है, get quotient 3 and remainder 216 216। तो अब इस हिसाब से लिख सकते हो, सो बाई By Euclid's division algorithm, अरे सॉरी लेमा से लिखोगे आप, एल्गोरिदम नहीं लगाओगे। हमने आपको बताया कि एल्गोरिदम नहीं, एल्गोरिदम में यूज होता है किसका, EUCLIDS division lema का। EUCLIDS division lema से आप इसको क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो 1032 इक्वल लिख सकते हो 272 मल्टीप्लाई 3 प्लस 2160। तो अब यहाँ पे देख रहे हो आप रिमाइंडर 0 आ रहा है, रिमाइंडर 0 नहीं आ रहा है, तो फिर क्या करोगे आप, नेक्स्ट स्टेप लगाओगे, स्टेप सेकंड अप्लाई करता है। अभी स्टेप सेकंड में क्या करोगे, दिखा दोगे यहाँ पे दिखाओगे आप remainder 2160 not equal 216 not equal to 0, then dividing 272 by 216 get remainder. तो यहाँ पे आपने डिवाइड कर रखा है, रिमाइंडर कितना मिल रहा है आपको, 56 मिल रहा है, क्वोशेंट क्या मिल रहा है, रिमाइंडर 56 मिल रहा है एंड क्वोशेंट 1। तो आप क्या लिख सकते हो, by Euclid's division lemma, Euclid's division lemma से के हिसाब से आप इसको लिख सकते हो 272 इक्वल क्या हो जाएगा, किससे डिवाइड कर रहे हो, 216 से डिवाइड किया है तो 216 मल्टीप्लाई 1 प्लस 56, फिर क्या आया 56, फिर जो रिमाइंडर आया 0 आया नहीं आया, तो फिर आगे आप लगाओगे, फिर आगे चलते हैं। तो फिर यहाँ पे लिखोगे स्टेप थर्ड, हमने बोला जब तक क्या हो रिमाइंडर 0 ना आए तब तक आप डिवाइड करते रहोगे। तो फिर यहाँ से करते हैं, फिर लिख सकते हो since remainder 56 not equal to 0, फिर लिखोगे then dividing. अब किसको डिवाइड करोगे, 216 को किससे डिवाइड करोगे, 56 से, 216 बाई 56। अब यहाँ से आपको जो रिमाइंडर मिल रहा है गेट quotient and remainder. तो डिवाइड करके देख सकते हो। तो हमने बोला कितनी बार लेके जा सकते हो, आपने पीछे देखा 3 बार, 3 बार लेके गए तो रिमाइंडर कितना बचा था देख लीजिएगा यहाँ पे एक बार फिर, 18 3 5 15 1 6 8 को इसमें से माइनस कर दिया, कितना आया 8, यहाँ पे 0 बचा 4, तो कितना आया था रिमाइंडर 48। फिर इसको लिख सकते हो by Euclid's division lemma. Euclid's division lemma के हिसाब से इसको क्या लिख सकते हो आप, ये हो जाएगा 216 equal to 56 into 3 plus 48। अब भी जीरो नहीं आया तो आप स्टेप क्या लगाओगे, 4, स्टेप 4 में फिर लिखोगे आप सिंस 48 not equal 0, फिर लिखोगे then dividing, किसको डिवाइड करोगे आप 56 को किससे करोगे आप 48 से, तो आपको क्वाइसेंट क्या मिलेगा बताइएगा, क्वाइसेंट आपको क्या मिलेगा। तो देखिए आप 56 से डिवाइड कर दिया तो कितना क्वाइसेंट आपको, अरे 56 को डिवाइड किया 48 से तो क्वाइसेंट आपको कितना मिल जाएगा 8 एंड रिमाइंडर, अरे सॉरी क्वाइसेंट 1 मिलेगा, क्वाइसेंट 1 एंड रिमाइंडर 8। तब यहाँ से लिख सकते हो बाई EDL, इसको समझ लीजिएगा EUCLIDS division lema के हिसाब से। तो आप इसको लिख सकते हो 56 equal to 48 1 plus 8, 56 आ जाएगा। अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं आया, फिर स्टेप लगाओगे स्टेप फिफ्थ। अब स्टेप फिफ्थ में देखिए फिर आप लिखोगे वही चीज, since 8 not equal to 0 then dividing then dividing then dividing 48 by 8 by 8। तो यहाँ से क्वेश्चन क्या मिल जाएगा, गेट क्वेश्चन, 8 को डिवाइड करना है तो 8 6 48 and remainder 0 मिल जाएगा। तब यहीं से क्या हो जाएगा, बाई EUCLIDS division lema के हिसाब से इसको क्या लिख सकते हो, 48 equal to 8 into 6 plus 0। तो अब इसमें आपका डिवाइज़र कौन सा है, 8 है, तो आप फाइनली लिख सकते हो then HCF यहाँ पे ऊपर लिख लेते हैं आपका, सॉरी नीचे लिख देते हैं। HCF किसका किसका निकालना था, 272 और 1032 का HCF क्या हो जाएगा, 8 हो जाएगा। ठीक है, थोड़ी जगह ना होने की वजह से प्रॉब्लम है। तो समझ गए होंगे कि EUCLIDS division lema से अगर किन्हीं दो पॉजिटिव इंटीजर का HCF निकालना होगा तो आप कैसे निकाल सकते हो। देखिए मैंने बता दिया आपको, पीछे भी बता दिया। तो अब जैसे सबसे पहला काम आप क्या करोगे, इसमें देखोगे कि इन दोनों में से बड़ा कौन सा है, क्योंकि मैंने EUCLIDS division algorithm लिखा तो उसमें आपको बताया, EUCLIDS division algorithm लिखा तो उसमें बताया कंडीशन क्या होनी चाहिए, जो आप डिवाइडेंड लिख रहे हैं वो डिवाइजर से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। तो उस कंडीशन के लिए ये बड़ी वैल्यू और ये छोटी वैल्यू दिखा दी। अब इसको क्या करोगे, इस वैल्यू को इससे आप डिवाइड करोगे। डिवाइड करने के बाद a equal b q plus r form में लिख लिया, किसके द्वारा, EUCLIDS division lema के द्वारा लिख लिया। अब उसी से देखेंगे, अब इसका रिमाइंडर जब तक जीरो नहीं आता तब तक आप ये प्रोसेस अप्लाई करते जाओगे। अब 216 को किसके साथ ले लेते हैं, 272 के साथ। अब 272 को किससे डिवाइड करोगे, 216 से डिवाइड करोगे। आप फिर देखोगे रिमाइंडर जीरो नहीं आया, फिर आप अप्लाई करोगे। फिर 216 को किससे डिवाइड करते हो आप, 56 से डिवाइड करते हो, 56 से डिवाइड करते हो, फिर देखते हो आप रिमाइंडर क्या आया, जीरो नहीं आया। ठीक है, अब फिर उसके बाद आप 56 को किससे डिवाइड करोगे, 48 से डिवाइड करोगे, फिर देखोगे आप रिमाइंडर जीरो नहीं आया, फिर 8 आया रिमाइंडर, फिर क्या करोगे, 48 को डिवाइड करोगे, तो लास्ट कंडीशन में आपका क्या आ गया, ये जीरो के इक्वल आ गया। तो इन दोनों का HCF क्या होगा, 8 होगा। तो कुछ प्रॉब्लम मैंने लिख दिया आपको लिए EUCLIDS division algorithm पे। इस प्रोसेस के द्वारा आप इन प्रॉब्लम्स के HCF निकाल लीजिएगा। ठीक है, बाकी बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में।